तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको 2024 में बोर्ड में आने वाले अर्धवार्षिक परीक्षा का एकदम मॉडल पेपर लाया हूं, ठीक। 2022 का मैं लिया हूं पेपर, जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में एकदम छप के आएगा ये पेपर। केवल आप लोग सामाजिक विज्ञान का ये पेपर को सॉल्व कर लीजिएगा। मैं आपको बता दूँ, यू आप लोग स्क्रीन में देखिए, user Q N S T V four J U S C के डिमांड पे लाया हूँ। इन्होंने कमेंट किया था सामाजिक विज्ञान का अर्धवार्षिक पेपर 2024 का रियल पेपर लाइए। तो मैं आपको इतना बता दूं, ये जो पेपर एकदम रियल है, केवल आप इतना सॉल्व कर दीजिए, आपको अर्धवार्षिक परीक्षा में और कुछ तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता दूं, अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करिए। अगर आप कमेंट करेंगे तो आपका भी नाम वीडियो में आएगा, ठीक। आप लोग कमेंट अवश्य करिए कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, ठीक। तो आइए समय ना गवाते हुए हम लोग वीडियो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं अच्छे से। सामाजिक विज्ञान का पेपर है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपको समय मिलेगा, ठीक। उसके बाद सामान्य निर्देश देख लीजिए आप लोग। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहेगा। उसके बाद यह प्रश्न पत्र दो खंडों क एवं ख में विभाजित है, ठीक। प्रत्येक खंड के सभी प्रश्नों को हल हल एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक खंड का उत्तर एक पृष्ठ से प्रारंभ किया है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखा है यहाँ पे, इसे आप समझ लीजिएगा कि जो भी आपको प्रश्न स्टार्ट करना है एक नए पन्ने से स्टार्ट करना है, ठीक। उसके बाद तीसरा नंबर, प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित है। उसके बाद चौथा नंबर है, प्रश्न पत्र में चार प्रकार के प्रश्न है, बहुविकल्पीय प्रश्न, अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिनके संबंध में निर्देश उनके प्रारंभ में दिए गए हैं। और पांचवा नंबर कहता है, क तथा ख खंडों हेतु दिए गए मानचित्रों को पुस्तक उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ संलग्न करना आवश्यक है। तो कम से कम आपको, मैं आपको बता दूं, 20 से 25 क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा किस चीज़ का, मानचित्र का, तभी भी तभी आपका उसमें से बोर्ड एग्जाम में फंस सकता है, ठीक। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से खंड में खंड क में प्रश्न संख्या 14 तथा खंड ख में प्रश्न संख्या 28 के उत्तर लिखने के लिए दिए गए हैं। तो आइए हम लोग अपना क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले हम लोग खंड क चालू होता है। खंड क में क्या कहता है, आपको बहुविकल्पीय प्रश्न निम्नलिखित विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए, उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत में मताधिकार की आयु क्या है? दोस्तों अगर आपको इस फुल सोल्यूशन चाहिए तो आप लोग कमेंट करिए, मैं इसका फुल सोल्यूशन भी ला दूंगा। और तीसरा नंबर क्वेश्चन आपका क्या कहता है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये, ये किस, किसका कथन है या किसने कहा था? तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उसके बाद पांचवा नंबर देखिए, संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? और छठवां नंबर क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ।
मैं आपको question number seven, question number eight, question number twelve और क्वेश्चन नंबर तेरह मैं आपको कब बताऊंगा, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, एट और ट्वेल्व और थर्टीन, क्योंकि मैं इसे कॉपी में आपको समझाऊंगा क्वेश्चन को। मैं आपको बता दूं ये जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम में भी आ सकता है और अर्धवार्षिक परीक्षा में भी आ सकता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन बोर्ड में रिकॉर्ड तोड़ चुका है। 2010 से लेकर 2023 के बीच कम से कम आठ से नौ बार क्वेश्चन पूछा गया है ये, ठीक, आठ से नौ साल क्वेश्चन पूछा गया है, सेवन, एट, ट्वेल्व और थर्टीन। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आप लोग क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, मैंने क्या कहा था, सेवन और एट आपको कब बताऊंगा मैं, लास्ट में बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, संघीय शासन व्यवस्था की कोई दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। उसके बाद आपका लघुत्तरीय प्रश्न चालू होता है। लघुत्तरीय प्रश्न में क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है आपका, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वाले किन्हीं तीन नेताओं के नाम लिखिए। आपको एक एक नंबर मिलेगा, एक नेता का नाम लिखेंगे तो, अथवा इसे कीजिए आप लोग। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की असफलता के लिए उत्तरदायी कोई तीन कारण लिखिए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक कारण लिखेंगे तो आपको एक नंबर, एक दूसरा कारण लिखेंगे तो आपको एक नंबर, तीसरा यानी कि तीनों पे एक एक नंबर मिल जाएगा आपको। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन आपको क्या कहता है, सांप्रदायिकता को दूर करने के लिए किन्हीं तीन उपायों का वर्णन कीजिए। आप ये कीजिए अथवा महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए किन्हीं तीन आंदोलनों के नाम लिखिए। आपको एक एक नंबर मिल जाएगा। अब कितना नंबर हो जाएगा, ये करिए या ये करिए, आपको तीन नंबर इस क्वेश्चन पे मिल जाएगा। आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा, चौदह नंबर क्वेश्चन आपका आएगा। बारह और तेरह क्वेश्चन मैं आपको कब बताऊंगा, लास्ट में। सेवन, एट, ट्वेल्व और थर्टीन क्वेश्चन में आपको कब बताऊंगा, लास्ट में। तो आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह अब क्या कहते हैं, मानचित्र। मानचित्र का कार्य यहाँ से आ गया और मानचित्र में आपको बता दूं बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह। निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में इस चिन्ह, जो आपको चिन्ह दिया गया उसी चिन्ह द्वारा आपको प्रदर्शित करना होता है, ठीक। चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाइए, सही नाम तथा सही अंकन के लिए आधा नंबर आधा नंबर अंक निर्धारित है, ठीक। अगर आपने मान लीजिए कि पहला नंबर लिया, वह स्थान जहां जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, मान लीजिए कि अमृतसर में, हम अमृतसर में ही हुआ था, अमृतसर में हुआ था। अगर आपने ये कह दिया कि अमृतसर में हुआ था तो आपको आधा नंबर मिल जाएगा। अगर आपने मानचित्र पे प्रदर्शित कर दिया कि कहाँ पे, पूरे मान लीजिए भारत के मैप में कहाँ पे अमृतसर है, तो आपको उस पर कितना नंबर मिल जाएगा, आधा नंबर मिल जाएगा, यानी कि आधा आधा मिल के आपका एक नंबर हो जाएगा, एक क्वेश्चन पे एक नंबर। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सॉरी सॉरी क्वेश्चन नंबर तीसरा में, क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका तीसरा नंबर देखिए, वह स्थान जहां उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, इस पे भी एक नंबर है। वह स्थान जहां जहाँ पर चंद्रशेखर आज़ाद शहीद हुए थे, इस पे भी एक नंबर है। और पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ था, इस पे भी आपको कितने नंबर मिल जाएंगे, एक नंबर मिल जाएंगे। और यहाँ पे केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए प्रश्न पत्र चौदह से मानचित्र कार्य का विकल्प है, ठीक। इसके स्वरूप दिया गया, दिया गया है कि दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए, इसलिए इसको आप मत करिएगा, ठीक। आप केवल किसे करिएगा, ये जो मैं बताया हूँ मानचित्र में भरने वाला, केवल आप उसे कर लीजिएगा, आपको कितना नंबर मिलेगा, फुल नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपका स्टार्ट होता है खंड का, खंड कम है। सबसे पहले बहुविकल्पीय प्रश्न, अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में से सही उत्तर चुनकर उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि कर्तन दहन कृषि निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावी संसाधन है। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि मुंबई हाई प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है निम्नलिखित में से कौन सी फसल मोटे अनाज के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है सामान्यतः किसी देश के विकास निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है निम्नलिखित में से किस आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र विभाजित हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, केवल आप इस मॉडल पेपर को पढ़ लीजिए, ठीक, इसे मॉडल पेपर समझिए और इसे पढ़ लीजिए। आपका अर्धवार्षिक परीक्षा और मैं बता दूं आपका बोर्ड एग्जाम डायरेक्ट जो आप लोग देने जाएंगे उसका पूरा इसी में से छप के आएगा, ठीक। बहुत ही महत्वपूर्ण सेट लिया हूँ मैं आपको। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में अति लघु उत्तरीय प्रश्न ट्वेंटी वन क्वेश्चन कहता है पुनः चक्रीय प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण दीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उसके बाद question number twenty two, question number twenty two क्या कहता है, अर्थव्यवस्था के संगठित क्षेत्र में रोजगार की दो विशेषताएं बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण, इसमें दो नंबर आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कहता है अल्प रोजगार किसे कहते हैं, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इस पर भी दो नंबर है। उसके बाद वो लघुत्तरीय प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, हमें खनिजों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, आप इसे कीजिए या इसे कीजिए। गेहूं की खेती की अनुकूल भौगोलिक दशाएं क्या है, इसमें तीन तीन नंबर, तीन नंबर है, कोई भी कर देंगे आपको तीन नंबर मिल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या कहता है, अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सही समझाइए, आप इसे कीजिए अथवा इसे कीजिए। राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय में अंतर स्पष्ट किए, देशों की स्थिति की तुलना के लिए इसमें से कौन सी विधि बेहतर है। इस पे आपको कितना नंबर मिल जाएगा, इस पे एक एक यानी कि डेढ़ डेढ़ नंबर मिल जाएगा, यानी कि तीन तीन नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप आ गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कहता है कि भारत में मिट्टी के प्रकारों पर एक निबंध लिखिए, आप इसे कीजिए अथवा इसे कीजिए, आपको कितने नंबर मिल जाएगा, छह नंबर यहाँ से मिल जाएगा। भू संरक्षण से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के लिए कोई कोई चार उपाय बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपको कहता है कि भारत में वैश्वीकरण के प्रभाव पर प्रकाश डालिए।
आप इसे कीजिए अथवा में इसे कीजिए। उपभोक्ता आंदोलन के कारण बताइए, हम उपभोक्ता आंदोलन को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। इस पर कितने नंबर है? छः नंबर है एक क्वेश्चन पे। उसके बाद देखिए question number twenty eight. Question number twenty आप क्या कहते हैं, यहाँ पे मानचित्र का कार्य स्टार्ट हो गया। भारत के दिए गए मानचित्र पर निम्नलिखित को दर्शाइए, सही नाम तथा अंकन के लिए आधा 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 नंग अंक आपको क्या निर्धारित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का सबसे पहला नंबर कहता है कृष्णा नदी इस चिन्ह द्वारा प्रदर्शित की जाए, यानी कि आपका जो मैप है कृष्णा नदी कहाँ पे बहती है, अब क्या करना है, इसे सबसे पहले बताना है कहाँ पे बहती है और मैप में उसे प्रदर्शित करना है। तो आपको कितने नंबर मिल जाएगा, आधा आधा नंबर मिल जाएगा, यानी कि एक नंबर मिल जाएगा आपको। सेकेंड नंबर क्वेश्चन कहता है सरदार सरोवर बांध इस चिन्ह द्वारा, यानी गोला के चिन्ह द्वारा फाइंड करना है। तीसरा नंबर कहता है उत्तरी पूर्वी भारत में चाय उत्पादक क्षेत्र इस चिन्ह द्वारा प्रदर्शित कीजिए। उसके बाद उत्तर भारत उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादन क्षेत्र इस चिन्ह द्वारा प्रदर्शित कीजिए। और पांचवा नंबर कहता है विशाखापट्टनम बंदरगाह इस चिन्ह द्वारा प्रदर्शित कीजिए, ठीक। उसके बाद यहाँ पे केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए इसे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक, तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। आइए हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं अपना। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि सेवन एट और ट्वेल्व थर्टी में आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, जो कि वीडियो के लास्ट में मैं बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि सांप्रदायिकता के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसे मत छोड़िएगा। सांप्रदायिकता के बारे में आप लोग पूरा पढ़ लीजिएगा, कम से कम बता इसका तीन नंबर से चार नंबर आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को अवश्य मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। क्वेश्चन नंबर एट है मिट्टी के बारे में। मिट्टी के बारे में तीन नंबर से चार नंबर का आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को अवश्य मिलेगा, हंड्रेड परसेंट, अर्धवार्षिक परीक्षा हो या बोर्ड एग्जाम हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेल्व कहता है असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन के बारे में आपको बोर्ड परीक्षा में देखने को, ये जो चारों क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। उसके बाद तेरह नंबर महात्मा गांधी के बारे में जीवन में छोड़िएगा मत, मैं आपको बता रहा हूँ छः नंबर का बोर्ड एग्जाम में आपको अवश्य देखने को मिलेगा, कोई भी परीक्षा हो देखने को अवश्य मिलेगा छः नंबर का महात्मा गांधी के बारे में। तो ये चारों क्वेश्चन आप लोग छोड़िएगा मत। Thank you दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। और आपको किसी भी टॉपिक के वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करिए, और मैं बता दूं आपका नाम मैं वीडियो के शुरुआत में अवश्य लूँगा।